कैसे हैं आप सब लोग? चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास में, हमने आइसोमेरिज्म पढ़ लिया था और आइसोमेरिज्म के अंदर हमने डेफिनेशन ऑफ द आइसोमेरिज्म हमने देखी, टाइप्स ऑफ द आइसोमेरिज्म हमने देख ली, और आज हम लोग देखते हैं कि आइसोमेरिज्म का ही नेक्स्ट पार्ट है जिसके अंदर हम लोग देखेंगे कि ग्लूकोज के अंदर जो है वो हमारे पास एनेंशियोमर्स क्या होते हैं, ठीक है, एपीमर्स क्या होते हैं, कायरल कार्बन क्या होता है, अकायरल कार्बन क्या होता है। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग कि chiral carbon, chiral carbon, chiral carbon क्या होता है। कायरल कार्बन आपको पता है कि कार्बन की वैलेंसी कितनी होती है, फोर, फोर वैलेंसी होती है। और यदि कार्बन की चारों वैलेंसियां जो है वो अलग अलग कंपाउंड के थ्रू सेटिस्फाइड हो रही हो तो हम उसको क्या कहते हैं, कायरल कार्बन कहते हैं। तो देखिए डेफिनेशन क्या हो जाएगी, the four valencies, the four valencies of carbon are certified with four different, four different groups, four different groups। कि यदि चार ग्रुप जो हैं, कार्बन के चारों ग्रुप जो है अलग अलग है, तो वो हमारे लिए क्या कहलाएगा, कायरल कार्बन कहलाएगा। देखिए कायरल कार्बन के अंदर यदि हम लोग देखें तो C, C S three, O H, C two H five, single bond H. यहां कार्बन की चारों वैलेंसियां जो हैं वो अलग अलग कंपाउंड के थ्रू क्या हो रही है, कंप्लीट हो रही है। जैसे कार्बन की एक वैलेंसी किसके थ्रू कंप्लीट हो रही है, हाइड्रोजन के थ्रू। कार्बन की एक वैलेंसी OH ग्रुप के थ्रू कंप्लीट हो रही है। कार्बन की एक वैलेंसी CH3 के थ्रू कंप्लीट हो रही है, और नेक्स्ट किसके साथ, C2H5 के साथ। तो यहां पर हमारे पास ये जो कार्बन है वो कार्बन कौन सा कार्बन कहलाएगा, कायरल कार्बन कहलाएगा। ठीक है, ये जो है वो एक मिरर इमेज यदि हम क्रिएट करें तो ये मिरर इमेज बन सकता है। क्या बन सकता है, मिरर इमेज, लेकिन एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पोजिबल नहीं होगा, यानी अध्यारोपित नहीं होगा। यदि हम इसकी मिरर इमेज क्रिएट करें तो मिरर इमेज बनेगी इसकी O H C H C H three C two H five. ये इसकी मिरर इमेज क्रिएट हुई। लेकिन यदि मैं इस मिरर इमेज को ऐसा का ऐसा उठा करके और इसके ऊपर अध्यारोपित करने की कोशिश करूं, यानी सुपर इम्पॉसिबल करने की कोशिश करूं, तो ये क्या नहीं होगा, इसके ऊपर सुपर इम्पॉसिबल नहीं होगा। क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत है इस चीज के अंदर?
तो कायरल कार्बन क्या हो गया कि the four valencies of carbon are satisfied with the four different groups, तो वो क्या कहलाएगा, वो कार्बन हमारे लिए क्या होगा, कायरल कार्बन होगा। क्लियर। नेक्स्ट हम देखते हैं achiral carbon. Achiral carbon, achiral carbon में क्या कह सकते हैं हम लोग कि the four valencies of carbon, ठीक है, उसमें से कितनी, दो या दो से अधिक, यानी two and more valencies are satisfied with the same group. तो लिखिए two and more, two and more valencies, two and more valencies of carbon are satisfied with same group, same groups are known as achiral carbon. जैसे C single bond H, single bond H, single bond CH3, single bond C2H5। हमारे पास CH3, CS2, C2H5। तो यदि हम लोग देखें तो इसमें इस वाले कार्बन की जो दो वैलेंसियां हैं वो सेम ग्रुप के थ्रू क्या हो रही है, कंप्लीट हो रही है। तो इसका मतलब कि यदि मैं आपको कहूं कि क्या ये सुपर इम्पॉसिबल है, बिल्कुल है। ये क्या होगा, एक दूसरे के ऊपर क्या होगा, इसकी मिरर इमेज जो है वो क्रिएट होगी। क्या होगी, मिरर इमेज। और मिरर इमेज जो होगी वो एक दूसरे के ऊपर हम इसको क्या कर सकते हैं, अध्यारोपित कर सकते हैं, यानी सुपर इम्पॉसिबल कर सकते हैं। क्लियर है यहां तक? मतलब अकायरल कार्बन ऐसा कार्बन जिसके अंदर चारों वैलेंसियां क्या हो, अलग अलग हो, क्या हो, अलग अलग, वो क्या कहलाती है, कायरल कार्बन। जिसकी दो या दो से ज्यादा वैलेंसियां एक ही जैसे कंपाउंड के थ्रू कंप्लीट हो रही हो, वो हमारे क्या कहलाएगा, अकायरल कार्बन कहलाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास में एपीमर्स। एपीमर्स क्या होता है? एपीमर्स का जो बेसिकली है वो एपीमर्स का मतलब होता है कि कम, ऐसे कंपाउंड, ऐसे कंपाउंड जिनमें, ऐसे कंपाउंड जिनमें यदि हम लोग रोटेशन देखें, क्या देखें, रोटेशन। तो हमारे पास दो तरीके के रोटेशंस होते हैं, आपको पता है, एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज। यदि क्लॉकवाइज रोटेशन आएगा तो क्या बनेगा, alpha D glucose. Anti clockwise देखें तो बीटा। क्लियर। लेकिन यहां पर एपीमर्स का मतलब होता है जिसमें एक कायरल कार्बन हो। कितने कायरल कार्बन, एक, और उस एक कायरल कार्बन के अंदर भी जो है चारों वैलेंसियां अलग अलग होगी, यानी कंपाउंड दोनों क्या बन जाएंगे, कंप्लीट चेंज हो जाएंगे। देखिए एक एग्जांपल लेकर के समझते हैं इसके अंदर कि C H O single bond C H, sorry.
O H H C H O H C O H H C H O H C H two O H. कौन है ये? ग्लूकोज। कौन है? ग्लूकोज। क्लियर? दूसरा, इसी का दूसरा एक एग्जांपल देखते हैं, same C H O single bond C H O H C H O H C H O H C H O H C H two O H. ये किसका फॉर्मूला है? मैनोज का। किसका है? मैनोज। यहां पर ग्लूकोज और ये कौन है? मैनोज। चेंज कहां आया? इसमें चेंज वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। ये सेकंड नंबर कार्बन देखिए, सिर्फ कहां पर चेंज है? सेकंड नंबर कार्बन के। इसका मतलब हमारे लिए कायरल कार्बन कौन सा हुआ? ये वाला। भाई ये वाला ही कायरल कार्बन हुआ। चारों वैलेंसी देखो, हाइड्रोजन, OH, CHO और एक ये पूरा का पूरा ग्रुप। क्लियर? इसके अंदर भी देखिए CHO group ऊपर लगा हुआ है, एल्डिहाइड, O, एल्कोहल, हाइड्रोजन और ये पूरा का पूरा एक, यानी सिर्फ एक ही कायरल कार्बन के ऊपर क्या हो, इस पूरे कंपाउंड का नेचर डिपेंड करता हो, वो क्या कहलाता है? एपीमर्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? एपीमर्स कहलाते हैं। यानी हम एपीमर्स को क्या कह सकते हैं? दोज कंपाउंड्स। क्या कह सकते हैं कि those compounds that they are totally depend on the chiral carbon, only one chiral carbon. Compounds, compounds those are depend on the chiral carbon, chiral carbon and each are, each are क्या बोल सकते हैं? स्टीरियोमर्स। ईच आर स्टीरियोमर्स। ये दोनों एक दूसरे के क्या है? स्टीरियोमर्स है। स्टीरियो आइसोमेरिज्म कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, optical isomerism and geometrical isomerism. तो यदि आप इसकी बात करें तो ये दोनों एक दूसरे के क्या है? स्टीरियो आइसोमर्स है। क्या है? स्टीरियो आइसोमर्स। इसके अंदर देखिए ये एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, यहां पर ये एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है। क्लियर? डिपेंड किसके ऊपर कर रहा है? ये ग्लूकोज और ये मैनोज, सिर्फ दो नंबर कार्बन के ऊपर ये सब कुछ इसकी जो है प्रॉपर्टीज डिपेंड कर रही है। यानी हमारे पास कायरल कार्बन कितने, ये सारे कायरल कार्बन हैं, टोटल। देखिए hydrogen OH group, hydrogen OH group, ये पूरा का पूरा एक ग्रुप, ये नीचे वाला एक ग्रुप। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास ऑल टोटल कायरल कार्बन है, लेकिन इन दोनों के अंदर डिफरेंस कहां आ रहा है, सिर्फ एक ही कायरल कार्बन के ऊपर आ रहा है, और वो कौन सा नंबर है, सेकंड नंबर पे है। सेकंड नंबर कार्बन में OH किस साइड में है, लेफ्ट साइड में, इधर OH किस साइड में है, राइट साइड में। क्लियर? तो जिसके कारण पूरा कंपाउंड ही क्या हो चुका, चेंज हो चुका। ये ग्लूकोज था और ये क्या बन गया, मैनोज बन गया। क्या बना, मैनोज। क्लियर है यहां तक? तो मतलब एपीमर्स क्या होते हैं कि वे स्टीरियो आइसोमर्स जिनमें या जिनकी प्रॉपर्टी या जो टोटली रूप से सिर्फ और सिर्फ एक ही कायरल कार्बन के ऊपर क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं, वो क्या कहलाते हैं, एपीमर्स कहलाते हैं। आ गया समझ में? चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आपके पास में एनेंशियोमर्स। एनेंशियोमर्स क्या होते हैं? हाँ जी, एनेंशियोमर्स क्या होते हैं? अरे एनेंशियोमर्स हमारे पास ग्लूकोज, ग्लूकोज के दो एनेंशियोमर्स होते हैं, अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज। नहीं सुना? अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज, यानी जो एक दूसरे के क्या हो, मिरर इमेज हो। क्या हो? मिरर इमेज, लेकिन एक दूसरे के ऊपर सुपर इम्पॉसिबल यानी अध्यारोपित नहीं होते हो, वो क्या कहलाते हैं, एनेंशियोमर्स कहलाते हैं। देखिए alpha D glucose, alpha D glucose की स्ट्रक्चर आपको पता है क्या होती है, C O H H C O H H C H O H C O H H C H C H two O H, और यहां से one number carbon and fifth number carbon add होगा। क्लियर? दूसरा beta D glucose, C H O H C O H H C H O H C O H H C H and C H two O H, और ये क्या होगा, one number carbon and fifth number carbon. ये कौन सा ग्लूकोज, अल्फा डी ग्लूकोज, और ये कौन सा है, बीटा डी ग्लूकोज। रोटेशन कौन सा है इसमें, क्लॉकवाइज, इसमें रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज। क्या ये एक दूसरे के मिरर इमेज है? बिल्कुल हो सकते हैं। क्लियर? लेकिन यहां पर रोटेशन देखो क्लॉकवाइज है, एक में कौन सा है, एंटी क्लॉकवाइज। इसका मतलब ये दोनों के दोनों जो है वो हमारे लिए क्या नहीं बने, सुपर इम्पॉसिबल नहीं बने, सिर्फ और सिर्फ क्या है इसमें, रोटेशन अलग है। क्लियर? तो एनेंशियोमर्स के अंदर हम लोग क्या देखते हैं, रोटेशन देखते हैं। इसकी पायरेनोज स्ट्रक्चर कैसी है, बना सकते हो? अल्फा डी ग्लूकोज और बीटा डी ग्लूकोज की पायरेनोज स्ट्रक्चर।
ये वाली है, ऊपर कौन आएगा, उधर लेफ्ट साइड में कौन है, हाइड्रोजन, तो ये H O H, H O H, O H, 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 ऊपर कौन, C H two O H, और कौन सा ग्लूकोज, अल्फा डी ग्लूकोज, और दूसरा कौन है, बीटा डी ग्लूकोज। तो बीटा डी में क्या होगा, स्ट्रक्चर तो सेम रहेगा और बस चेंज कहां होगा, फर्स्ट नंबर, OH कहां चला जाएगा, ऊपर, H, H, O H, O H, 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 O H, C H two O H, H, beta D glucose. ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, एनेंशियोमर्स हैं। क्या है, एनेंशियोमर्स, यानी compounds that those are mirror image but not superimposable. Clear? वो क्या कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं, एनेंशियोमर्स कहलाते हैं। तो आज देखिए एनेंशियोमर्स की डेफिनेशंस कि compound, compounds are, compounds are mirror image but not super impossible, not superimposable, are known as, are known as enantiomers. Clear है यहां तक कि कंपाउंड जो एक दूसरे के मिरर इमेज होंगे लेकिन सुपर इम्पॉसिबल नहीं होंगे, क्या कहलाते हैं, एनेंशियोमर्स कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारे पास में आता है बढ़िया वाला टॉपिक है जिसका नाम है reducing and non reducing, reducing and non reducing sugar. हाँ जी, reducing and non reducing sugar. What is the mean of reducing and non reducing sugar? क्या होता है रिड्यूसिंग और non reducing sugar? Compound have the free aldehyde and ketones group. Compound have the free aldehyde and ketone group that are reduced Fehling solution and Tollens reagent. Clear? Are known as reducing sugar. Clear? तो हम लिख सकते हैं compounds have free, compounds have free aldehyde and ketones group and reduced Fehling solution and Tollens reagent, Tollens reagent are known as, known as reducing, reducing sugar, are known as reducing sugar. Clear? इसके एग्जाम्पल हमारे पास क्या हो सकते हैं? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, माल्टोज, लैक्टोज, ठीक है, ये सारे के सारे क्या है हमारे पास, ठीक है, रिड्यूसिंग शुगर। क्लियर? अब देखिए ये क्या कह रहा है कि जिसके पास में क्या होना चाहिए, या तो एल्डिहाइड ग्रुप होना चाहिए और या फिर क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए, कीटोनिक ग्रुप होना चाहिए। तो उसका क्या करेगा, ये क्या करेगा, रिडक्शन करेगा। क्या करेगा? एक एग्जांपल देखते हैं अपने पास में, R single bond C H O, R single bond C H O, ये जो है वो रिएक्शन करता है ए जी एन एच थ्री का whole twice plus O H minus. कौन है ये? Fehling solution. कौन है? इसका रिडक्शन होगा तो जब एल्डिहाइड है इसका मतलब ये तो रिड्यूसिंग एजेंट है, खुद का तो क्या होगा रिडक्शन, और इसका क्या होगा ऑक्सीडेशन। इसका तो क्या होगा रिडक्शन, इसका क्या होगा ऑक्सीडेशन। जब इसका रिडक्शन और उसका ऑक्सीडेशन होगा तो आप देखिए ये बनाएगा R C O O minus plus का A G plus two N H three plus H two O plus H two O. Clear? देखिए यहां एजी की वैलेंसी कितनी है, प्लस वन। कितनी है? यहां एजी की वैलेंसी कितनी है, जीरो। इसका मतलब कि यदि कोई कंपाउंड जिसकी ऑक्सीडेशन स्टेट या जिसकी वैलेंसी क्या हो रही है, डाउन हो रही है, वो क्या कहलाएगा, वो क्या कहलाएगा, उसका क्या होगा, रिडक्शन। ये प्लस वन से कितने पे चला गया, जीरो पे, तो इसका क्या हो गया, रिडक्शन। NH3 ये अभी भी जीरो है, यहां पर भी जीरो है। OH माइनस, यहां ऑक्सीजन पे माइनस वन था, यहां पे कितना आ गया, जीरो। इधर देखिए RCHO aldehyde, और एल्डिहाइड का क्या हो गया यहां पे, carboxylic acid, RCOO minus, यानी कार्बोक्सिलेट आयन बना। क्या बना, कार्बोक्सिलेट आयन। तो इसका क्या हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया। क्या हुआ? तो टोलन रिएजेंट हो चाहे फेलिंग सॉल्यूशन हो, उन दोनों का क्या होगा, रिडक्शन होगा। और सामने जो आ रहा है, जो भी जिस एल्डिहाइड हो या कीटोन हो, उसका क्या हो जाएगा आपके पास में, ऑक्सीडेशन हो जाएगा। तो इसका मतलब ग्लूकोज है, ग्लूकोज के पास कौन बैठा, एल्डिहाइड ग्रुप है। क्या है, एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड ग्रुप का क्या होगा, ऑक्सीडेशन। और टोलन रिएजेंट और फेलिंग का क्या होगा? रिडक्शन। एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, और जब कीटोन का ऑक्सीडेशन करवाओगे यानी रिडक्शन करवाओगे तो क्या बनेगा? क्या बनेगा? अरे कीटोन का ऑक्सीडेशन कराओगे तो क्या बनेगा? हैं? कीटोन का जब ऑक्सीडेशन कराओगे आप तब आपके पास में बनेगा एल्डिहाइड। क्या बनेगा? दो भागों में टूट जाएगा, एक भाग टूट जाएगा एल्कोहल और दूसरा पार्ट कौन सा बनेगा? एल्डिहाइड बनेगा। आ गया समझ में? तो ये कौन सी शुगर है? रिड्यूसिंग शुगर है। क्लियर? नॉन रिड्यूसिंग शुगर क्या होगी? Compounds, compounds does not have, compounds, compounds does not have free aldehyde and ketones group and does not reduced Fehling and Tollens reagent are known as non-reducing, are known as non-reducing sugar. क्या कहलाएंगे? Non reducing sugar. और एग्जांपल क्या है इसका? सुक्रोज। कौन है? सुक्रोज। क्लियर है यहां तक? अच्छा, सुक्रोज यदि आपके पास सुक्रोज है तो सुक्रोज का सी ट्वेल्व है H twenty two O eleven, ये आपके पास सुक्रोज है। सुक्रोज का यदि मैं हाइड्रोलाइसिस करवाता हूं तो क्या मिलता है अपने को? Alpha D glucose plus beta D fructose, alpha D glucose and beta D fructose बनता है। स्ट्रक्चर देखिए, ओ सॉरी एच, यहां पर नीचे कौन है? ओ, इसका मतलब ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाएगा। ये H O H O H H H O H C H two O H H.
ये H, बीटा डी फ्रक्टोज, ये कौन होगा? C S two O H, ये ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। यहां पर वन टू थ्री यानी O H H H O H O H C S two O H. यहां पे देखिए इस अल्फा डी ग्लूकोज का एक number carbon beta D fructose के दो नंबर कार्बन के साथ कौन सा बॉन्ड बनाएगा? Glycosidic bond. आपको पता है कि ग्लूकोज के एक नंबर कार्बन पर कौन बैठा हुआ है? एल्डिहाइड। कौन है? एल्डिहाइड। और फ्रक्टोज के दो नंबर कार्बन पर कौन है? कीटोन। कौन है? तो जब आप मुझे देखिए कि दो नंबर कार्बन और एक नंबर कार्बन दोनों के दोनों ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बना रहे हैं और यहां से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज हो चुका है, तो जब इन दोनों को ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बन जाएगा, यानी इसके पास में एल्डिहाइड और ग्लूकोज कीटोन जो है वो दोनों ही ग्रुप प्रेजेंट नहीं है, ना तो इसके पास अल्फा डी ग्लूकोज के पास एल्डिहाइड है, ना बीटा डी फ्रक्टोज के पास कौन है? कीटोन है। तो क्या होगा? क्या ये यहां पर आपको एल्डिहाइड और कीटोन दिखाई दे रहा है? नहीं। तो जब एल्डिहाइड और कीटोन नहीं है तो जो है आपके पास में ये किसका रिड्यूशन कराएगा? इसका मतलब जब फ्री एल्डिहाइड और कीटोनिक ग्रुप नहीं है तो वो क्या हो गया? नॉन रिड्यूसिंग शुगर हो गया। क्लियर? इसीलिए सुक्रोज को क्या बोला जाता है? नॉन रिड्यूसिंग शुगर बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इसके पास में फ्री एल्डिहाइड और कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट नहीं होता। तो वो चले कहां जाते हैं? वो काम में क्या आते हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड बनाने के काम में आ जाते हैं। क्लियर है? एक एग्जाम्पल और देखते हैं आपके पास में। एक एग्जाम्पल है आपके पास सी अट्ठारह, हाइड्रोजन आपके पास में है बत्तीस और ओ है आपके पास में सोलह। इसको कहते हैं जेंथियोज। क्या बोलते हैं? जेंथियोज। ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या है? सी अट्ठारह एच बत्तीस ओ सोलह। इसको यदि आप डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिलेगा? डिवाइड करने पर क्या मिलेगा आपको? अरे भाई डिवाइड करोगे तो क्या मिलेगा? Alpha D glucose plus beta D glucose plus beta D fructose, beta D fructose. और जब अपन स्ट्रक्चर देखते हैं तो क्या बनता है इसका? हाँ जी, पहला कौन है? अल्फा डी ग्लूकोज। तो अल्फा डी ग्लूकोज में क्या होगा? H O H H O H O H H H O H C S two O H H. दूसरा कौन है आपके पास? सॉरी, ये भी अल्फा डी ग्लूकोज ही है। कौन है दूसरा? प्लस ये भी कौन आया, one two three four five. यहां पर कौन, C S two O H H H O H H H O H और ये एच। फिर कौन है, बीटा डी फ्रक्टोज, तो ये लो साहब बीटा डी फ्रक्टोज। ऊपर कौन, C S two O H O H O H H H O H C S two O H. अब देखिए ये तीन कंपाउंड है, इन तीनों में बॉन्ड कैसे बनेगा? पहला बॉन्ड बनेगा ये वाला, कौन सा वाला बन गया। दूसरा बॉन्ड क्या बनेगा, दूसरा बॉन्ड ये वाला। तीसरा बॉन्ड क्या बनेगा, ये वाला। ठीक है, इसका मतलब हमारे पास में कितने बॉन्ड बने, देखो पहला बॉन्ड इसके साथ, दूसरा वाला ये वाला। ठीक है, पहला बॉन्ड क्या बनेगा, ये वाला बॉन्ड, दूसरा वाला बॉन्ड बनेगा ये वाला। ठीक है, यहां से वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा और सी एस टू इसके साथ जुड़ जाएगा, इसमें ये वाला पोर्शन जुड़ जाएगा। क्लियर? तो इसका मतलब हमारे पास में इस वाले पोर्शन को भी देखूं तो हमारे पास क्या नजर नहीं आ रहा, फ्री एल्डिहाइड ग्रुप नहीं है, कीटोन भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसका एल्डिहाइड इसके कीटोन के साथ बिजी है, इसका एल्डिहाइड इसके OH ग्रुप के साथ बिजी है। तो इस, इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास में क्या नहीं मिलेगा, एल्डिहाइड और कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट नहीं होगा। तो ये भी कौन है, जेंथियोज भी क्या है हमारे लिए, नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। क्लियर? ये आज का हमारा यहाँ का जो है वो कंप्लीट होता है आइसोमेरिज्म का टॉपिक। कल हम जो है वो हम नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे, जिसके अंदर हम देखेंगे सेल्यूलोज, नेक्स्ट देखेंगे स्टार्च, और then हम स्टार्ट करेंगे प्रोटीन। क्लियर? तो कल की क्लास के अंदर हम प्रोटीन्स देखेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, सत श्री अकाल, नमस्कार।